Hello everyone, welcome back to our channel Science and Fun 9th 10th 11th, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। And I am your educator Reema Ghai, और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक्चुअली एक कंफ्यूजन कि जब हमें रीडिंग टाइम के लिए 15 मिनट्स मिलते हैं तो हम इसको बेस्ट तरीके से कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं। तो I just take your 3 to 5 minutes and इस चीज़ को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके एग्जाम में रिविजन के लिए लास्ट में you will be having enough time. देखिए, आपको बोर्ड में मिलते हैं 15 मिनट, जिसके अंदर आप क्या-क्या कर सकते हैं उसके ऑप्शंस मैं आपको दूंगी। मेरे अकॉर्डिंग अगर हम पूरा पेपर रीड करना शुरू करते हैं तो ये बिल्कुल भी एक अच्छा ऑप्शन नहीं है। रीजन बीइंग, सपोज आप पूरा पेपर पढ़ना स्टार्ट करते हैं और आपको लग, ऐसे 2-4 क्वेश्चन भी दिख जाते हैं जहां आपको लगता है नहीं यार ये तो मेरे को नहीं आते, तो आप में आ जाएगी एंजाइटी, डर हो जाएगा कि यार अब मेरे पेपर में इतने मार्क्स कट जाएंगे और आपको आते हुए क्वेश्चन भी आप नहीं कर पाओगे। सेकेंडली, आप पूरा पेपर एक बार रीड लगा भी लोगे तब भी जब आप पेपर करने लगोगे तो आप दोबारा पढ़ रहे हो वो क्वेश्चंस, तो there is no use of reading whole paper in that 15 minutes. तो मैम क्या करें, आप ही बता दीजिए। तो आपको मैं 3 ऑप्शंस दे रही हूँ, इन तीनों में से जो आपको सूटेबल लगे आप वो कर सकते हो। हर एक टीचर की, हर एक बच्चे का परसेप्शन अलग-अलग होता है। मेरे अकॉर्डिंग आप उस 15 मिनट में या तो आप एमसीक्यूज कर लीजिए, हाथ में पेंसिल रखिए, देखिए क्वेश्चन पेपर पे लिखना अलाउड नहीं होता है, हाथ में पेंसिल रखिए और हल्की सी डॉट मार्क कर लीजिए, जो भी आपको आंसर समझ में आ गया है आराम से 15 मिनट में 20 एमसीक्यू आपके आराम से निपट सकते हैं। हो सकता है आपके ये एमसीक्यू 10 मिनट में ही निपट जाए, तो आप क्या कर सकते हो, आप या तो केस बेस सॉल्व कर सकते हो। आपको पता है 1 1 2 यानी कि 4 नंबर का केस बेस जाता है, पहला 1 नंबर, फिर 1 नंबर, फिर 2 नंबर, तो आप एटलीस्ट एक एक नंबर वाले तो उसी टाइम केस बेस में मार्क कर सकते हो, ताकि जब आप वहां पहुंचो तो आप जल्दी से बस लिखो और आगे बढ़ जाओ, क्योंकि आपने पहले वो खुद सॉल्व किया हुआ है। तीसरी चीज, मैं ये सबसे ज्यादा प्रेफर करती हूँ अपने, क्योंकि मैं एसएसटी पढ़ाती हूँ, मुझे एसएसटी में तो पता है बच्चे यही आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं कि जब ऑप्शन वाला क्वेश्चन आता है तो हम ऊपर वाला अटेम्प्ट करें या नीचे वाला अटेम्प्ट करें, और वहां वो ऐसे खड़े हो जाते हैं, मतलब बैठ जाते हैं, बैठे होते हैं तो कि यार मैं ऊपर वाला करूं या नीचे वाला करूं। बाय चांस आप ऊपर वाला करना शुरू कर देते हो और आपको 2 ही, अ, पॉइंट्स याद आते हैं 5 नंबर के क्वेश्चन में, फिर आप काटते हो, फिर आप नीचे वाले पे जाते हो, तो यहाँ हो जाता है टाइम वेस्ट। तो इसीलिए आप उस 15 मिनट के अंदर जो भी और, और वाले आपको सवाल दिख रहे हैं, दूर से ही दिख जाते हैं, उसमें ये आइडेंटिफाई कर लो कि मुझे ऊपर वाला सॉल्व करना है या नीचे वाला सॉल्व करना है, उसमें डॉट मार्क कर लो। आप कैसे चूज करोगे, चूज कैसे करना है दिमाग में जल्दी से क्विकली पॉइंट्स को रिकॉल करके, जिसके आपको मैक्सिमम पॉइंट्स आते हैं। फॉर एग्जांपल एक के 2 आते हैं तो एक के 4 आते हैं, तो 4 वाला आप पॉप करो, चाहे वो 2 नंबर का हो, 3 नंबर का हो, 5 नंबर का हो।
आप ऑप्ट वो करो जिसमें आपको ज्यादा पॉइंट्स आते हैं, क्योंकि आप वहां तक जब करने पहुंचोगे तो हो सकता है एक आध पॉइंट आप फिर से भूल जाओ, तो इसीलिए पहले ही आप चूज कर लो कि मुझे ऊपर वाला करना है या नीचे वाला करना है। तो ये तीनों ऑप्शंस मेरी तरफ से आप कर सकते हो। आप और क्या-क्या करते हो प-, पहले 15 मिनट में मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। And yes, all the best for your board exams. ऐसी ही ट्रिक्स के लिए और पढ़ाई के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। See you all in the next video.